हेलो दोस्तों तो चलिया आज में दिखाती हूं अपनी सासुमा का छोटी सी बगिया जो बहुत ही सुन्दर है उसमें उसमें साथ सब्जियां उन्होंने लगाई हैं चलिया यह देखते हैं यह देखिए कितना सुन्दर सा गुलाब है यह देखिए अनार का पेड़ यह देखिए नीम्बू का पेड़ है यह पपीते इतनी सारे यह देखिए कितनी इतना खुप्शूरत यह देखिए आम के पेड़ यह देखिए यह है पालक यह सब पालक है और आई दो भी खातें हैं यह है धन्या पत्ती यह दो जोड़ सब धनियापत्ती हैं और यह जंदली मक्यी का पेड और आएज आपको और दिखाते हैंं ये देखी दोस्तों ये है पूल गोभी के पौधे और ये है गाजर गाजर अभी हुआ नहीं है अभी हुआ जो कुते ही देखिए दोस्तों छोटे-छोटे हैं अभी अभी इसको बड़े होने में काफी टाइम लगेगा तो चलिए आगे देखते हैं और ये है ये है ये है प्याज कर सागा ये सब इतना सब और ये सब देखी इधर सब गाजा लगे हुए है इधर वो है आईए दोस्तों आपको मूली दिखाती हूँ कितनी बड़ी है ये देखिए दोस्तों कितनी सुन्दर मूली है देखिए कितनी अच्छी मूली है इतनी बड़ी फ्रेस एक दम आईए आपको दिखाते हैं और चीज़ें कितनी अच्छी मूली हुआ है ये देखिए दोस्तों ये सब बटर है बटर के पौध है ये देखिए चोटे-चोटे फूल अभी आ रहे हैं अभी काफी टाइम लगेगा आईगी चलिए आपको सर्सू दिखाते हैं है कितना सबस हे आपको एका उन है है किता है स्थक्डम के आपको ए December कितना स45 व कई इद के ईदिन तर Circearnya के लगीं िए येस क्यू कोम में में मुट है आलू के पेड़ दिखाते हैं यह देखिए दोस्तों यह सब आलू के पेड़ हैं कितने सुन्दर हैं देखिए आप लोग कितनी ही सुन्दर छोटी सी बग्या है देखिए आम का यह देखिए अब यह मेरा सुन्दर सा घर चलिए तो अब चलते हैं वापस तो देखा आपने दोस्तों कितना ही सुन्दर बद किया था आई दोस्तों और लिखाती हूं मैं आपको यह देखिए एक और अनार का पेड़ है यह यह आम का है यह भी आम का है देखिए कितने सार आम के पेड़ लगे हुए हैं कि देखिए देखिए मम्मी ने इतने सुन्दर सुन्दर पौधे लगाए हैं कि देखिए मम्मी आपको करूख भाए हैं